Hello friends, welcome to our YouTube channel Robin fashion designer. दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कि बॉडी से मेजरमेंट लेके किस प्रकार से लेडीज़ पैंट की कटिंग की जाती है। और दोस्तों साथ ही साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि अगर आप स्टिचिंग का शौक रखते हो तो आप हमारा ऑनलाइन स्टिचिंग कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हो। स्क्रीन के ऊपर आपको दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, इन नंबर पर कॉल करके आप पूरे कोर्स की डिटेल्स ले सकते हो। और दोस्तों आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो और हमारी नई नई रील्स का आप भी इंजॉय कर सकते हो। तो दोस्तों इंस्टाग्राम का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएगा। अब दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। और सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से बॉडी मेजरमेंट लिया जाता है। तो फ्रेंड्स ये मेरी सिस्टर है और मैं अपनी सिस्टर का ही मेजरमेंट लेके आपको बताऊंगा किस प्रकार से मेजरमेंट लिया जाता है। और सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं, जब भी आपने पैंट का मेजरमेंट लेना है सिर्फ पांच ही चीज़ ऐसी है जिनका आप, आपको मेजरमेंट की जरूरत होती है। सबसे पहले मेजरमेंट लिया जाता है लंबाई का। तो जब भी आपने किसी का भी मेजरमेंट लेना है, चाहे आपका कस्टमर हो चाहे घर का कोई मेंबर हो, तो सबसे पहले आप उनको स्टेप इस प्रकार से पकड़ा दें। लंबाई का मेजरमेंट लेने के लिए फ्रेंड्स आपको करना क्या है, आपका जो भी परिचित हो या फिर जो भी आपका कस्टमर हो उसको आपने इंची टेप को इस प्रकार से पकड़ाना है और उनसे पूछना है पैंट को कहाँ पर बांधते हो। अब देखिए इन्होंने इंची टेप को यहाँ पर लगा लिया है और अब आपको पैंट का नाप कैसे लेना है ये देखिए, आपको पैंट का नाप कभी भी इस प्रकार से सीधा नहीं लेना, पैंट का नाप हमेशा आपको लेना इस प्रकार से तिरछा। और कस्टमर से पूछे भी कितनी बड़ी आपको पैंट की लंबाई चाहिए। ये जो उन्होंने पैंट पहनी हुई है दोस्तों ये है एंकल लेंथ, यानी कि टखने तक आपको देख सकते हो इनकी लंबाई है। अगर किसी को लंबी पैंट चाहिए हो तो बिल्कुल नीचे तक आप इसकी लंबाई ले सकते हो। इन्होंने जो पैंट पहनी हुई है फ्रेंड्स उसकी लंबाई आ रही है थर्टी फोर यानी चौंतीस इंच, तो इनकी पैंट का नाप रखेंगे चौंतीस इंच। लंबाई का नाप हो चुका है। अब इसके बाद बात करेंगे कमर की। कमर का नाप के लिए भी फ्रेंड्स आपको क्या करना है, आपके कस्टमर को पूछना है कि आप पैंट कहाँ पर बांधते हो, कहाँ पर बांधते हो। ये देखिए इन्होंने यहाँ पे लगाया कमर इनके थर्टी फोर यानी चौंतीस इंच। इसके बाद दोस्तों तीसरा नाप लेंगे, वो लेंगे हिप साइज का। ये देखिए इस प्रकार से हिप साइज का आपको नाप लेना और इनका जो हिप साइज है दोस्तों वो है थर्टी एट यानी अड़तीस इंच। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं थाइज की। तो थाइज का नाप आपको किस प्रकार से लेना है ये देखिए, कभी भी आपको बिल्कुल फिक्स मेजरमेंट नहीं लेना। ये देखिए बिल्कुल अगर टाइट नाप लोगे तो पैंट क्या है दोस्तों टाइट हो जाती है, क्योंकि कपड़ा जो होता है ये देखिए जो पैक इन्होंने पहना है ये स्ट्रेचेबल नहीं होता। तो ये देखिए बिल्कुल फिक्स अगर नाप है वो है ट्वेंटी थ्री, लेकिन एक इंच कम से कम आपको लूज रखना है, यानी ट्वेंटी फोर इनके जो है थाइज है। इसके बाद घुटने के मेजरमेंट की कोई जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि दोस्तों जब हम शेप पट्टी से कटिंग करते हैं तो उसकी जो शेप अपने आप बन जाती है मोहरी के अकॉर्डिंग, तो मोहरी का नाप आपको लेना जरूरी होता है। फिलहाल इन्होंने जो पैंट पहनी हुई है इस प्रकार से आप देखें, इसको पैंट का यूँ आप देख सकते हो, इनका जो बॉटम है वो है बारह इंच और एक बारह इंच का जो बॉटम बिल्कुल सफिशिएंट होता है पैंट के लिए। बारह की जगह आप ग्यारह भी रख सकते हो, बाकी हर किसी की चॉइस होती है तेरह इंच चौदह इंच, लेकिन एक मीडियम साइज के लिए ग्यारह या फिर बारह इंच का जो बॉटम बिल्कुल ठीक होता है। तो इनका जो बॉटम हम रखेंगे दोस्तों वो रखेंगे बारह इंच। तो इस प्रकार से केवल पाँच ही मेजरमेंट लेने होते हैं। तो दोस्तों मेजरमेंट मैंने ले लिया है, अब मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से इसकी कटिंग करनी है। फ्रेंड्स ये देखिए टोटल सवा दो मीटर मेरे पास कपड़ा है और इस कपड़े में से हमने पैंट की अब कटिंग करनी है। किस प्रकार से आपको कपड़े को बिछाना है दोस्तों ये देखिए, सबसे पहले आपको इस प्रकार से आप देख सकते हो ये कपड़ा है, ये सिंगल था, सिंगल को मैंने इस प्रकार से डबल कर लिया है और ये जो किनारे वाले हिस्से हैं ये मैंने रखे हैं अपनी तरफ। सबसे पहले कपड़े को इस प्रकार से सेट करने के बाद ये देखिए किस प्रकार से कपड़े को आपको बिछाना है। ये देखिए ये किनारे वाले हिस्से दोनों मैंने अपनी तरफ रखे हैं। हम चाहें तो आगे पीछे के जो पार्ट्स होते हैं एक साथ भी काट इसकी कटिंग कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों आज की जो वीडियो में थोड़ा सा आपको अलग तरीके से बताऊंगा। पहले हम सिर्फ और सिर्फ फ्रंट वाले पार्ट की कटिंग करेंगे, उसके बाद हम बैक वाले पार्ट की कटिंग करेंगे। किनारे वाले हिस्से मैंने अपनी तरफ रख लिए हैं। अब सबसे पहले आपको क्या करना है, नीचे की तरफ आपको यहाँ पर एक निशान लगाना है। दोस्तों ये निशान आपको लगाना कितना है, लगभग ढाई इंच। ये देखिए इस प्रकार से ढाई इंच का एक निशान लगाना है। इस ढाई इंच के निशान का मतलब क्या होता है फ्रेंड्स, इसका मतलब ये होता है कि नीचे से इतना ज़्यादा ये फोल्ड होगा। जनरली पैंट हम नीचे से फोल्ड करते हैं, लगभग दो इंच या फिर ढाई इंच हम नीचे से फोल्ड करने के लिए एक्स्ट्रा कपड़ा लेते हैं। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इसकी लंबाई की। तो लंबाई इसकी थी दोस्तों वो थी चौंतीस। तो जब भी आपने पैंट की कटिंग करनी होती है हमेशा एक इंच आपको लंबाई कम लेनी होती है, क्योंकि इसमें ऊपर बेल्ट लगती है। जब बेल्ट लगती है तो उसकी लंबाई उसमें कवर हो जाती है। तो चौंतीस की जगह कितना लेंगे, तैंतीस इंच। ये देखिए एक इंच कम करके ये तैंतीस। तो तैंतीस इंच पे आपको सीधा एक निशान लगाना है इस प्रकार से। अब फ्रेंड्स लंबाई का नाप मैंने ले लिया है। लंबाई के बाद जिस चीज़ की जरूरत पड़ती है वो पड़ती है कमर की। कमर का जो दोस्तों मैंने मेजरमेंट लिया था वो था थर्टी फोर यानी कि चौंतीस इंच। तो अब आपको करना क्या है, सबसे पहले आप देख सकते हो इसमें जो साइड में किनारी होती है ना दोस्तों, ये वाली, इस किनारी को तो बिल्कुल भी बीच में हमने लेना नहीं है, क्योंकि किनारे की वजह से पड़ता है खिंचाव। तो किनारे वाले हिस्से को तो बिल्कुल आप भूल जाएं, इसको तो बिल्कुल बीच में नहीं लेना। किनारी लगभग इसमें आधा इंच के करीब होती है। अब इस किनारी को छोड़ते हुए आपको कमर का नाप लेना है। कमर है चौंतीस, तो चौंतीस का आधा कितना होता है सत्रह, और सत्रह का आधा कितना होता है साढ़े आठ। तो इस जगह से आपको साढ़े आठ इंच पे निशान लगाना है। ये तो हो गई इसकी साढ़े आठ, यानी टोटल इसका एक चौथा हिस्सा हो गया कमर का, चौंतीस का साढ़े आठ। अब फ्रेंड्स इसमें आगे वाला जो पार्ट होता है पैंट में, उसमें हमेशा डार्ट्स डलती हैं यानी प्लेट्स डलती हैं। तो प्लेट्स के लिए आपको लेना है एक इंच, और जब इसकी हम सिलाई करते हैं तो दोनों तरफ आधा आधा इंच मार्जिन चला जाता है, तो इसलिए एक इंच आपको मार्जिन के लिए लेना होता है। ये देखिए, तो इस प्रकार से जो आपकी जो कमर का एक चौथा हिस्सा करने के बाद साढ़े आठ के बाद लगभग आपको दो इंच एक्स्ट्रा और लेना होता है। तो ये तो है फ्रंट पार्ट। अब दोस्तों एक चीज़ जो मेन इंपॉर्टेंट इसके अंदर होती है वो होती है डाउन, यानी कि ये जो मैंने सीधा निशान लगाया, सीधी कभी भी कटिंग नहीं की जाती पैंट की, यहाँ से एक इंच आपको डाउन लेना होता है। ये एक फार्मूला होता है दोस्तों पैंट कटिंग करने का। ये देखिए, इसको कभी भी सीधा नहीं लिया जाता, हमेशा डाउन लिया जाता है। और इसके पीछे कारण होता है दोस्तों बॉडी स्ट्रक्चर, क्योंकि दोस्तों अगर बिल्कुल सीधी इसकी कटिंग कर देंगे तो पैंट का जो आगे वाला भाग होता है उठा उठा रहता है, क्योंकि बॉडी स्ट्रक्चर कुछ ऐसा होता है। तो दोस्तों इस वजह से एक इंच हमेशा डाउन लेना होता है। अब ये जो मैंने डाउन लिया है, इस जगह से हमको लेना है क्रोच एरिया। अब दोस्तों क्रोच एरिया निकालने के लिए किस चीज़ की जरूरत पड़ेगी, वो पड़ेगी हिप साइज की। हिप साइज था दोस्तों अड़तीस यानी कि थर्टी एट। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको कन्फ्यूजन ना रहे सारा का सारा मेजरमेंट लिख देता हूँ। ये देखिए लंबाई चौंतीस है, कमर भी चौंतीस है, हिप साइज अड़तीस है, थाइज का जो मेजरमेंट है वो चौबीस इंच था और इसका जो बॉटम था वो था बारह इंच। टोटल पाँच मेजरमेंट की जरूरत थी। कमर थी दोस्तों वो थी चौंतीस, ये मैं लिख देता हूँ यहाँ पर और लंबाई मैंने ऑलरेडी यहाँ पे निशान लगाई ली है। अब जरूरत पड़ रही है हमें हिप साइज की, नहीं अड़तीस इंच की, तो इसका आपको करना है एक चौथाई। हिप साइज अड़तीस है, इसका एक चौथाई बनता है साढ़े नौ। तो साढ़े नौ आपको कहाँ से लेना है, इस जगह से। ये देखिए यहाँ से आपको एक इंच ऊपर निकालना है, क्योंकि दोस्तों एक इंच ऊपर बेल्ट में जुड़ जाएगा, तो एक इंच ऊपर निकालते हुए साढ़े नौ पर निशान लगाना है। ये देखें ये साढ़े नौ इसका होगा एक चौथाई हिप साइज का, और इसके अलावा इसमें आपको डेढ़ इंच प्लस करना होता है। यह है दोस्तों क्रोच एरिया निकालने का फार्मूला, और सीधा आपको इस प्रकार से निशान खींचना है। मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ। हिप साइज अड़तीस था, अड़तीस का एक चौथाई बनता है साढ़े नौ, और इस निशान से जो हमने डाउन पे लगाया यहाँ से आपको एक इंच ऊपर निकालते साढ़े नौ पर निशान लगाना है, और इसके अलावा डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेना है। और इस प्रकार से आप किसी भी साइज के पैंट का क्रोच एरिया निकाल सकते हो। इसके बाद फ्रेंड्स बात करते हैं अब इसके थाइज की। थाइज का मेजरमेंट था चौबीस, तो चौबीस का दोस्तों आधा कितना बनता है, वो बनता है बारह। तो इस जगह से ये देखिए, ये जो निशान है यहाँ से आपको बारह इंच पे एक निशान लगाना है। ये देखिए अब दोस्तों यहाँ से लिया है टोटल मैंने बारह इंच, तो इसी प्रकार से बिल्कुल आपको नीचे आना है, यहाँ पर यहाँ पर भी बारह इंच पे आपको सीधा एक निशान लगाना है। कभी भी जो बॉटम इसका बारह इंच है तो आपको ऐसा नहीं कि इधर से छः, बारह का आधा इंच कितना होता है छः, तो आप इधर से छः इंच लगाएं, इस साइड कभी नहीं करना। इससे दोस्तों पैंट की कभी भी फिटिंग नहीं आती। जितना भी यहाँ से थाइज आ रहा है उतना ही आपको नीचे रखना है। अब दोस्तों यहाँ से टोटल कितना आ रहा है, बारह, और बारह का आधा कितना बनता है छः, यानी इसका जो सेंटर पॉइंट है वो छः है। ये देखिए अब इस पॉइंट से आपको टोटल बॉटम इसका निकालना है, क्योंकि दोस्तों बॉटम है जो नीचे से मोहरी है वो है बारह इंच, तो बारह का आधा कितना होता है छः, तो ये देखिए तीन इंच इधर और तीन इंच इधर। अब देख सकते हो टोटल कितना बन गया, ये बन गया छः इंच। इस प्रकार से इसका बॉटम हमने निकाल लिया। अब शेप पट्टी की जरूरत पड़ेगी दोस्तों, इस प्रकार से देखिए कि शेप पट्टी को आपने इस प्रकार से रखना है। ये ऊपर वाला जो निशान है बारह इंच पे, इसको यहाँ पे आपको मिलाना है इस तरह से। अब सेम इसी तरह से ये शेप पट्टी को आपने यहाँ पे रखना है और ये जो निशान है हमारा इधर आपको उसमें मिलाना है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से आपकी जो पैंट है उसकी शेप बन चुकी है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स इसमें अगले प्रोसीजर की। अगला प्रोसीजर बिल्कुल आसान है। ये देखिए ये जो निशान आपको दिख रहा है, अब इस निशान को हमें नीचे मिलाना है। नीचे किस जगह मिलाना है, इसके लिए आपको अंदर की तरफ आना होगा दो इंच पे। ये देखिए दो इंच अंदर की तरफ एक निशान लगाएं और सीधा इसको इसमें मिला दें। इसके बाद एक छोटा सा एरो बनाना है इधर और यहाँ से आपको देनी है गोलाई, ये इस प्रकार से। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो पैंट की जो पूरी की पूरी जो मार्किंग है मैंने कर ली है फ्रंट पार्ट की। अब इस फ्रंट पार्ट पे मैं करूँगा कटिंग।
तो दोस्तों आप देख सकते हो फ्रंट पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है और इसमें जो मैंने कटिंग करी है फिक्स उसी मेजरमेंट से करी है जो मेजरमेंट मैंने लिया था। लेकिन जब आप आपने बैक वाले पार्ट की कटिंग करनी है तो उसमें आपको क्या क्या चेंजेस करने हैं वो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। ये देखिए फ्रंट पार्ट इधर से निकल चुका है। अभी ये जो बैक के लिए आपको क्या करना है, इसी प्रकार से कपड़े को रखना है और इस फ्रंट वाले पार्ट को इसके ऊपर आपको इस प्रकार से रखना है। ये देखें सेम टू सेम कटिंग होगी, लेकिन एक दो जगह पर चेंज होंगे। वो चेंज क्या होंगे ये देखिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, ऐसे के ऐसे कपड़े को रख लिया, इस तरफ से आपको बढ़ाना है। ये देखिए इधर से भी आपको बढ़ाना है। बस इस दो इंच के फार्मूले को याद रखना। इसमें दो इंच का क्या फार्मूला है ये देखिए, यहाँ से जो मैंने बढ़ाया है दो इंच पे एक निशान लगा दिया, ठीक है। इधर से इसको मैंने बढ़ाया है, दो इंच पे एक निशान लगा दिया। अब ये जो दो इंच मैंने बढ़ाया दोस्तों, इसके पीछे कारण क्या होता है, जो मैंने मेजरमेंट लिया था वो तो फिक्स था, लेकिन अगर पीछे का पार्ट भी इसी मेजरमेंट से कटिंग कर देता हूँ तो जब सिलाई करेंगे तो दोनों तरफ आधा आधा इंच जब मार्जिन जाएगा तो पैंट की जो फिटिंग है बहुत ज़्यादा टाइट हो जाएगी। इसलिए पीछे का पार्ट है हमेशा दो इंच बड़ा लिया जाता है। और दो इंच बड़ा होने के पीछे कारण और भी ये होता है कि दोस्तों पीछे का जो साइज़ होता है, यानी थोड़ा साइज़ बड़ा होता है, हैवी साइज़ होता है हिप्स के अकॉर्डिंग, तो हमें पीछे वाले पार्ट बड़े रखने पड़ते हैं। और उसके पीछे एक कारण ये भी होता है कि पैंट का जो साइड का कट होता है, आपने देखा होगा अक्सर कई बार आगे आ जाता है या फिर साइड की सिलाई आगे आ जाती है। उसके पीछे कारण यही होता है कि हम जो पीछे वाला पार्ट उसको बड़ा नहीं काटते, इसलिए इसको पीछे का पार्ट को बड़ा काटा जाता है। अब फ्रेंड्स दो इंच मैंने इधर से बढ़ाया, दो इंच इधर से बढ़ाया। अब आपको आना है ऊपर की तरफ। जब हमने कटिंग करी थी फ्रंट वाले पार्ट की तो इस जगह से दोस्तों मैंने एक इंच डाउन लिया था, ठीक है। लेकिन जब आपने बैक वाले पार्ट की कटिंग करनी है तो यहाँ से एक की जगह आपको दो इंच ऊपर की तरफ बढ़ाना है। ये देखिए ये दो इंच मैंने ऊपर निशान लगाया, सिर्फ इधर से बढ़ाना है, इधर से नहीं बढ़ाना। इस चीज़ को आपको याद रखना है। ये देखिए इस प्रकार से ये सारे के सारे दोस्तों जो फार्मूले होते हैं बॉडी स्ट्रक्चर के अनुसार ही होते हैं, आपको इसको पीछे की तरफ से बढ़ाना होता है। ये बॉडी स्ट्रक्चर होता है, इसी वजह से ये फार्मूले हम लगाते हैं। अगर आप इसको बिल्कुल सीधा काट दोगे तो भी पैंट की फिटिंग आपकी सेट नहीं बैठेगी और क्रोच एरिया भी आपका टाइट हो जाएगा। तो आप देख सकते हो इधर से इसको मैंने बिल्कुल बराबर रखा है और इधर से मैंने इसको दो इंच बढ़ाया है। बस दो इंच का ही फार्मूला है, इसमें अंदर कुछ भी नहीं है दोस्तों। हर जगह से दो दो इंच बढ़ाना है, दो इंच इधर से, दो इंच इधर से, दो इंच पीछे से और दो इंच ही आपको इधर से इसको बढ़ाना है। ये देखिए, क्योंकि दोस्तों पीछे वाले पार्ट में क्या है, लास्टिक लगेगी, तो लास्टिक तभी लग पाएगी जब पीछे कपड़ा होगा। तो दोस्तों दो इंच आपको बढ़ा के इधर से चलना है। अब इधर से मैंने दो इंच बढ़ाया ना जो, इसको आपको इसमें ला के मिलाना है। ये देखें इस तरह से। और अब यहाँ पर आपको इसी प्रकार से एरो का निशान बनाते हुए इधर करनी है गोलाई। तो फ्रेंड्स बिल्कुल सिंपल सा फार्मूला होता है इस प्रकार से, जो मैंने इसमें मार्किंग करी आप देख सकते हो हर जगह से इसको मैंने दो दो इंच बढ़ाते हुए इस प्रकार से कपड़े को, ये फ्रंट वाला पार्ट था आप देख सकते हो, इसको मैंने ऐसे के ऐसे रख लिया है। और इधर इससे आप देख सकते हो जो किनारी थी, किनारे वाले हिस्से को भी मैंने छोड़ा है, क्योंकि किनारी बीच में कभी नहीं ली जाती, क्योंकि किनारे से खिंचाव पड़ता है। अब दोस्तों इसी मार्क पे मैं करूँगा कटिंग।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो इस प्रकार से पैंट की आगे और पीछे वाले पार्ट की कटिंग मैंने कर ली है। अब मैं आपको बताता हूँ इसमें जो प्लेट्स के निशान किस प्रकार से लगाए जाते हैं। फ्रंट वाला पार्ट आप देख सकते हो, बिल्कुल बीचों बीच आपको लगाना था। टोटल यहाँ से लेकर यहाँ तक ये लगभग साढ़े दस है, तो साढ़े दस का आधा कितना मतलब लगभग सवा पाँच, तो सवा पाँच इंच पे आपको सीधा इस प्रकार से एक निशान लगाना होता है। ये देखिए प्लेट्स की जो दूरी होती है लगभग चार इंच के करीब होती है और यहाँ से आपको इसको टोटल इस प्रकार से क्रॉस में लगाना होता है। ये देखिए ये प्लेट के जो निशान इस प्रकार से आपको लगाने हैं, आप देख सकते हो जैसे ब्लाउज में प्लेट डालते हो उस प्रकार से यहाँ पे प्लेट डल जाती है। अब दोस्तों प्लेट के निशान लगाने के बाद अब इसका जो है पॉकेट, पॉकेट का मैं आपको बताऊं किस प्रकार से कटिंग करनी है। कपड़ा काफ़ी कम लगता है पैंट में, ज़्यादा कपड़ा नहीं लगता और आराम से सवा दो और लंबी से लंबी पैंट दोस्तों ज़्यादा ढाई मीटर में बन जाती है। ठीक है, अब रही बात इसकी पॉकेट की, तो ये देखिए पॉकेट की जनरली लंबाई आपको रखनी है पंद्रह इंच, चौड़ाई रखनी है छः इंच। ये देखिए, और इस प्रकार से सीधा इसको एक निशान लगाएं और नीचे की तरफ से हल्की सी इधर से आपको गोलाई देनी है। पैंट कभी भी इसकी जो पॉकेट होती है कभी भी सीधी नहीं कटती, नीचे की तरफ से गोलाई होती है। तो फ्रेंड्स ये पॉकेट की भी मैंने कटिंग कर ली है। अगर आप इसके अंदर म्यानी लगाना चाहते हो तो म्यानी भी लगा सकते हो दोस्तों। म्यानी लगाने से क्या है कि उठने बैठने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आती है, बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल पैंट हो जाती है। ये देखिए डबल कपड़ा ये, इसको आपने इस प्रकार से पकड़ना है और मैं आपको इसकी म्यानी काट के दिखा देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसकी म्यानी की भी मैंने कटिंग कर ली है, दोनों के दोनों हिस्से हैं म्यानी के, लगभग पाँच छः इंच की म्यानी होती है, ज़्यादा बड़ी म्यानी लगाने की जरूरत नहीं होती। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से आप देख सकते हो कि बॉडी मेजरमेंट लेके पैंट की मैंने कटिंग कर दी है और इस प्रकार से जब पैंट की आप कटिंग करते हो तो किसी भी प्रकार की आपको समस्या नहीं आएगी, ना आपके आसन में खिंचाव आएगा, ना ही आपका साइड का जो का कट होता है वो आगे की तरफ आएगा और पैंट भी बनने के बाद बहुत अच्छी बन जाती है। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि बॉडी मेजरमेंट लेके किस प्रकार से कटिंग की जाती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.